मेरा शरणो शरणार्थी, मैं वर्णेश्वर स्वामी, लिंगायत धर्म प्रचारक। आज मैं इसलिए आपके सामने आया हूँ, देश में, समाज में शांति रखने के लिए सभी धर्म गुरुओं का जिम्मेदारी है। वो लोग लोगों में भाईचारा स्थापन करना चाहिए। किसी प्रकार का धार्मिक विषमता, सामाजिक विषमता इन धर्म प्रचारकों से नहीं होना चाहिए और सभी धर्म के, सभी जाति के, सभी समाज के लोगों को जोड़ने का काम धर्मगुरु लोग करना चाहिए। लेकिन कुछ धर्मगुरु लोग ऐसे हैं, महापुरुषों का विरोध में अपने धर्म श्रेष्ठ है समझकर दूसरे धर्म के महापुरुषों का और दूसरे धर्म ग्रंथों का और दूसरे धर्म का आचार विचारों पर कीचड़ उछलने का काम कर रहे हैं। ये देश विरोधी कार्य है। किसी प्रकार का भयोत्पादन देश में करना यही उग्रवाद है। फिलहाल हमने देखा न्यूज़ चैनल पर और सोशल मीडिया पर कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा ही एक न्यूज़ चल रहा है। स्वामी नरसिंहानंद सरस्वती जी ने मोहम्मद पैगंबर साहब के बारे में जो बात किया है, आपत्तिजनक जो टिप्पणी उन्होंने किया है, ये देश के हित में नहीं है। दो धर्मों में टेढ़ निर्माण करने का और लोगों में एक भ्रम पैदा करने का, एक दूसरे के विरोध में लड़ने का माहौल तैयार करने का जो बयान उन्होंने दिया है, ये सारासर गलत है। मैं उनका इस बयान का विरोध करता हूँ, कड़ा निंदा करता हूँ। कोई भी किसी का धर्म का बारे में, धर्मगुरुओं का बारे में इस तरह बात करना नहीं चाहिए। सभी धर्म का मूल तत्व एक ही है, समता, स्वतंत्रता, बंधुता और सामाजिक न्याय, भाईचारा और समाज में सद्भावना रखने के लिए ही सभी धर्म ग्रंथों में शांति का संदेश दिया है, समता का संदेश दिया है। उसका विरोध में जो भी जाके काम करेगा वो सही में धर्म प्रचारक नहीं है, धर्म गुरु नहीं हो सकता।
धर्म और जाति का नाम पर जो लोग दहशत फैलाने का कोशिश करते हैं और महापुरुषों का चरित्र हनन का कोशिश करते हैं, वो सारे लोग देशद्रोही है। इस तरह का जो बयान आ रहे हैं, हम लोग इसका विरोध करना चाहिए। शांतिपूर्ण तरीके से हम लोगों को इसका विरोध करना चाहिए। मैं सब खुद एक धर्म का प्रचारक हूँ, धर्म गुरु हूँ, लिंगायत धर्म का। मैं भी उनका इस बात का खंडन करता हूँ और हमारे धर्म के कोई भी व्यक्ति इस तरह का बयान को समर्थन नहीं करेंगे। और देश में शांति रखने के लिए आप सबका साथ सहयोग जरूरी है। और सभी धर्मगुरुओं से मेरा यह विनंती है, आप लोग सद्भावना से काम करें, मानवता के आधार पर आप लोग काम करें और देश का हित में काम करें। शरणु शरणार्थी, जय बसवण्णा।
मैं।